असलाम अलेकुम हूँ है थारी होस्ट अंबर मेहक और आज को प्रोगाम लेके हाजरे खिद्मत है अज हम जिस मोज़ों वो गल करांगा वो है करोना वाइरस जड़ो के एक वाबा की सूरत में पूरी दुनिया ना जड़ो है वो आजसा आजसा खाया हूँ हम करोना वाइरस का ना टॉपिक हमने ओपर देच चुड़ी हो है और करोना वाइरस का हवाला ना गल करांगा कि उसका बार मुहमन के एतियाती तदबीर अपनाई ही चाहिए ना ली हम जड़ो है वो गिलगित बलतिस्तान अलेक्शन 2020 का बार मुह गल कर लियांगा सबतों पहले हम करोना वाइरस गहावाला नगर्द कराएं लेकिन उसता पहले जुड़ो है वो तम प्रोगराम न जुड़ो है वो शेयर कर चुनियों ताके ज्यादा ज्यादा लोग हमरना जुड़ सके और ज्यादा ज्यादा लोग हमरना जुड़ो है वो प्रोगराम हेर सके हैं और अज हमारों प्रोग्राम करें वो मकसद करोनो वाइरस जड़ी के एक बिमारी है सारा न पतो है कि यो वाइरस जड़ो है वो मुझ तेजी न जड़ो है पूरा दुनिया मोपहले हों जड़ो चीन शुरू हो और चीन अपिर इट्ली एरान और इसी तरह वो जड़ो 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 है वो चार दिन तक गला विच चड़ो है वो रह उसताबाद जड़ो है वो इनसान जड़ो है वो मौत की तरफ चले है और यह वाइरस जड़ो है इसकी जड़ी निशानी है वो यह है कि इनसान मुझ जड़ा खांसी और मुझ तेज बुखार यान अगर करोना वाइरस चुंके पूरी दुनिया ना इसे मुतासित कियो है और मुझ ज़्यादा अमवाद जड़ी है वह पूरी दुनिया मोई है तो हम ना एज़ा पाकिस्तानी एज़ा मुस्लिम हम ना केड़ी ऐतियाती तदाबीर अपनानी चाहिए उसका हवाला ना हम गल कर गानली जड़ जड़ प्रोगाम में रहेंगा वह जड़ूर जड़ो है वह इस प्रोगाम ना शेयर करियों उसमों है एतियाती तदाबीर सबतों पहले यह है कि अपना गरम पो ठहरा रहा हूँ यानि एक दूजा मिलन मों जड़ो है वो परेज करों सफाई को खास ख्याल बार बार हद थाना दों ताके जड़ो है वो यो मर्स पैदा ना हो सके उसके वास्ते हमारे को सारा बेस्ट एक्जेंपल हम ना दीने इसलाम दे छुड़ी है कि अगर हम दिन मों पंच वक्त निमाज को एतमाम करांगा गलांगा हद दोंगा उसके ना के जी वो वाइरस तमाम हम ना घर मों करना चाहिए क्योंकि जएदा ज़्यादा लोगां का मिलन मलापना जड़ो है वो यो वाइरस पैदा वै यानि जुम्मा के दिन अगर मस्चे जान बेहत ज़रूरी है तो उस दिन भी जड़ो है वो सुनत डेरा मों घरा मों पढ़ लो और बाकी निमास जड़ी है वाद जागे मस्चिद में पढ़ो और उस मों भी मसाफा करन मों यानि हथ मिलाना अदूजा परेज करो ताके जड़ो है वो यो वाइरस एक शक्स अदूजा ना मुन्तकिल नहीं हो सकते हम यू नहीं कह सकता कि हाँ जी वाइरस किसना है या किसना नहीं है चुक दवा भी करें तो दवा जड़ी है इसलाम ने भी जुरू है इनसान ना सफाई सुत्राई को ख्याल करन नो हो होकम देतो है तो यू कोशिश करूं कि जाईर यकीनत हमरों रहों लेकिन आत्यात भी जड़ूरी है इसलिए मिलन मिलापा जुड़ो है वो परेज करूँ और हमें रहाएं कि पूरा पाकिस्तान में जो है वो सरगर्मी जड़ी है पाकिस्तान की कलकरना तो उसमें बंद कर दीती गी हम दे रहा है कि सकूल, कोलिजे, युनिवर्सटी अगर बंद है तो इसलिए बंद के गह यह ताके ज़्यादा ज़्यादा लोग जड़ है वह अपना गरमों रहे और दूजांगे वास्ते जड़ो है परशानी को बाइस ना बढ़ें तो जद छुटी रेती गई है बच्चा ना तो उसमों यू करनो चाहिए कि बच्चा ना घरमों मैदूद रखूं हम देखाएं कि छुटी हो जाए तो हम तफरी मकमात को पर जलाएं या मकमात मों जड़ो है यू वाइरस सब तो ज़्यादा जड़ो है असर रख है कि इसमों यू वाइरस जड़ो है अगर 26-27 डिगरी जड़ो है अगर वेगे है तो उसमों यू मर जाए या या यू कम भी करता हूँ अगर बार जान ज़रूरी है तो उसके वास्ते मास्ते वगयरा मसाफो करूं बलके बारा आते ही जड़ो है वो सब तो पहले जड़ो है वो शावर लों हाथ दों इसी तरह जड़ा कपड़ा है उनना तब्दील करूं क्योंकि कपड़ां उपर भी जड़ो है वो वाइरस यो मुझ देर तक जिन्दा रहे हाथां वो और जड़ो है वो कपड़ां वगयरा वो जो वाइरस मुझ देर तक काम करें इसी तरह हम रहे हैं कि अंदरूने और बैरूने मुमालिक जड़ो है वो सफर करना परहेस करूं घर मुझ सिर्फ जड़ोत के शाह लेन वास्ते निकलूं या अपना दोस्तां रिश्टेदारों रमसायाना भी मिलन अप परहेस करूं दूर असलाम कर चुनूं अगर या का जी इसलाम मुझ है कि वो हत मिलन ज़रूरी है तो लेकिन एतियाद जड़ो है हिफाज़त वा बेहद ज़रूरी है इसी तरह हम रहे हैं कि गीले कपड़ा है या जड़ो है वो हत्था यूवारस ज्यादा एक तोल्यो है या दूजी चीज़ है ये एक दूज़गी इस्तमाल करना परहेस करूं इसी तरह हमें रहे हैं कि फार एक्जेंपल हम डेरा मुझ है लेकिन हम बार की चीज़ इस्तमाल करेंगा हम फार एक्जेंपल डिलिवरी बुआया कुछ मंगाँगा ते उसके नहात न मिलाओं उस तरह जड़ी चीज़ लूँ वी तवा उस डबा विचू कर लूँ यानि उस चीज़ ना उस डबा डबा ना धुप मराक्शन हो ताके वो जड़ो है वाइरस मर जाए यानि यो वाइरस गर्म इलाका मों इस ज्यादा तेजी नकम नहीं कर सकता तो फार एक्जे चीज़ ने तेजी ने कितनी तेजी ना उस बजड़ो है वो काबू पाया और आएस्दा आएस्दा वो देखर मों जो है वो तो खतम हो गयो यानि वाइरस लेकिन दूजी एक्जेमपल हमारे कॉल इटली और इरान की है इटली ने फास्ती तदबीर वो अमल ना कर गया घर आप घरम ना रह गया बलकर दूजे लोगा मेल मिला पर हुग क्या रहा है वो कितनी लाश उठाई तो इसलिए बेतर है कि हम जो है अपना घरममो मेदूद रहा यानि हम किसी वास्ते बेतर कर सका है तो हमँजाए है कि हम अपना घर आला यानि कि अपना ड Hä Nam nा भी जडो है क्योंकि यह मर्स जड़ो है वो मुझे तेजी नफैल है और इसमों हमने एकजमपल एली ईर्णु चाइना और तुर्की की सोरी इटली जड़ो है वो चीन ने किस तरह इस पो कबू पाए और तुर्की ने इस मोझे बिल्कुल कबू नपा गया जड़ो है वासला रखो एक दूज़ा की चीज़ इस्तमाल ना करो और जुड़ो है यू कहनो कि अल्ला वो यकीन रखके हम बार निकलांगा और मसाज़ित पहुंचांगा तो यह गल बिलकुल गलत है क्योंकि इसलाम भी दूआ के ना दौआ की एहमित ना उजागर करें इसलिए जरूरी है अगर हमने अपना मुल्क के लिए और अपना घरवाला वास्ते कुछ करनों है तो हम ना अपना घरा तक मैदूर होंगी बेहद जरूरत है यानि हम किसी के ना नेकी करांगा नेकी करन चाहे तो उसको बेतरीन वक्त यूज़ है कि हम दूज़ां वो एहसान करां वो यह सब तो बेतरीन ऐसान यूज़ है कि हम दूज़ां दूरी इस्तियार करां इसी तरह खुदाने आज तक उसकों की हालत नी बदली ना हो जिसा ख्याल आप अपनी हालत ना बदलन को इसी तरह दिने इसलाम हो भी है कि जिस शक्स ने एक शक्स को कतल कियो उसने पूरी इसलिए अगर हमने किसी ना बलाइ करनी है किसी ना नेकी करनी है किसी भूए तो हमने म दूज़ां जरो हैoterकी वह दूरर है इसी तरह हम अगर किसी वो हैसान करने चाहें तो हम अपने हमसाया इन मोहरलियां कि अगर उन्होन जहुत के शया अगर वी नहीं देड़िदार है या वे जहुत गी चीज हमें को अवीलेबल नहीं तो अगर ताम घरम предлаг द जहुत अगर कोई करायधार है तो उन्होन तर sleeps कमीने वैगो किते हम अपनी थे दूजांगी मोद को जिम्हदार थे नहीं पढ़ता पिया क्योंकि हमारा मुल्क मों इतनी ज्यादा वसाइल नहीं इतनी ज्यादा हमारे को टेकनोलजी भी नहीं उसका मरीजाना वारेक्ष्ट चुना के यह मर्स ज्यादा है का बड़ी उमर का लोगम और बच्चा मों सब तो ज़्यादा रहा है और कोशिश करूँ कि अपना घर अलंगी जड़ी है, हिफाज़त करूँ, इसके इलावा हम दुबारा जड़ो है, वो हिफाज़ती तद अभी जड़ी हमने दस्ती थी, नज़सानी का चुना वो यो कि घरों मरूं और एक दूज़ा मिलना प्रेज करूं, सफाई को खास ख्य जड़ो है, वो एमियत कामल है, या ते यो मर्स मुझ तेजी नप्हेलेगो, यहामी जड़ो है, यह भबा खत्म हो जाएगी, तो बेतर है कि इस वक्त जड़ो है, वो किसी दूज़ा पो तनकीद करने या खकूमत पो तनकीद करने बजाए जड़ो है, वो अपना लोगा न बचाओं, उसके अलावाम नेकल कही थी कि स्कूल, कालिज और यूनिवरस्टी बंद है, और वो इसलिए बंद की गई है, ताकि जब बच्चा इदारा मों ना आगए, एक दूज़ा ना मेल मिला आपकल है, या एक जगह गर लोग दूज़ा जगह ना जाए, बलके घरा मो रहे तो उसको यू मतलब नहीं कि तम तफरी मकमात पो जलो या ठंडा मकमात पो, क्योंकि ठंडा मकमात मों यू वाइरस सबस्तों ज़्यदा कम कर रहा हूं, या फार एगज़ेंपल अगर कश्मीर का एरिया है ते इन जगह मों यू वाइरस ज़्यदा वैग हो, क्योंकि 26 या 27 डिग्रिम और यो जडो है, दोपया उसमें यू वाइरस मर जाए, और अगर बाест जाना हो मुझझ ज़्यदा ज़्यदा ज़रूरी है, तो मास्क को इस्तामाल करों, बाद जाना पहले, बार ऊना जडो है वो आते ही, जडो है, वो अधार नहाट ना लाओं, बलके यह जड़ो है दो धूप्भियँ उसमें यूवaçãoधर मर जाय है और अगर भार जारने हो बार जाएवस्ट जार जारना हो, मुझ्जद जारना हो, बार जारना पहले भार दरो आरना जड़ो है, वो आते ही जड़ो है वो दर्वाज़ा नहाद ना लाओं इसी तरह अपना घर मौते ही जड़ो है वो सब तो पहले शावर लूँ कपड़ा जड़ा है उना उतार गए धो लूँ क्योंकि उन तब ही जड़ो है वो वाइरस मुन्तकिल हो सके और हद्स मिलान किसी ना ज़रूरी नहीं कुछ धेलावाजे जड़ो है वो मसफो करना परेज करूँ इसी तरह अंधरूरी और बहरूरी मौमालिक जड़ो है वो सफर करना परेज करूँ क्योंकि अगर हम किसी ना कुछ किसी वो इहसान कर सका है तो वा उसके जिन्दगी बचान को इहसान है इस वक जड़ो सब तो बड़ा है इसलिए अपना दोसना रिष्टेदारा और रमसाया भी मिलना परेज करूँ इसी तरह आइस क्रीम खाना परेज करूँ क्योंकि ठंडी चीज़ा मुई सब तो ज़्यदा है और इसी तरह गीला कपड़ा या हथा मुई वाइरस सब तो ज़्यदा जल्दी हमने चाहिए कि हम दूज़ा वो बोज बढ़नें के बजाए अपना और अपना घर वाला फासला रखा बलकि अपना घर अला भी जड़ो है वो दूरी अख्तियार करा ज़़ो है वो एक कमरा तक अपना अपना मैदूद रखा ताके ज़़ो है ऐसो कोई भी मर्स पैदा ना हो सके इसी तरह सफाई सुत्राई को ख्याल करो निमाज को इतमाम करो घरम हो और जाहरे निमाज मों पन्च वक्त जड़ो है हम हद होगे भी इस मर्स मों काबू पास सका है इसके लावा हमने जड़ो है वो गल करनी थी गिल्गित बलतिस्तान मों जड़ो है वो सुभाई असम्बली वास्ते जड़ा है अलेक्शन वहंगा ने वन गिल्गित बलतिस्तान सुभाई असम्बली है जड़ो है गुजर कौम को नुजवान जड़ो है सरदार आईशान गुजर जड़ो है तो वे उसां अगर तम समझा कि वो वाकिए धारी उमीदां वो पूरा उतर सके तो उसको इंतखाब करों कियोंके वो वक्त कियों कियों कि हम गजर लफ्स का वो जो है वो कैश हुआ है या रहा है कि चोधरी रह्मात अलीगी मेद ना पाकिस्तान लाणवास्ते भी लोगां ने वोट इकठा किया और उसकी मेद वो स्यासत की या जर्फू कुम ना यूब लावो दे तो कि थम बना व हमारों हग हैं सियासी हग हैं और हम सियासत दानाना सلام करां یा उन तरडरां या उना मुझ कुछ समझा यो इस वकत नहीं बलकि वे हमारा नोकर है नी सियासत दान अवाम का नोकर हैं हम उन ओन वोर्ट देगे उन वे इसमकाम तक पोंचायं हम टैक्स हम ऽादा करा आ हैं जिस्त वो गुजर है यानि उसका कम नही हो उसका वर्क नही हो उसका अमाल नही हो यह यह रही हो कि वो कामत्छू करहे हो तो हम ने मैदा कि वह सब्सक्र हो धाना भी हमारी समझाई है ते हम ना वैगो के हमने अपना मकसद पूरो कर चुड़ी हो जएदा जएदा इसा शेयर करी हूँ और मुझे सारा लोगां कॉमेंट आया जड़ा हूँ पढ़ नहीं सकी और जज़ाकल्ला लखेर, लाफेज